दोस्तों नमस्कार, निशान टेक्निकल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं ये ऑटोमेटिक एसी के बारे में। पहले सारे फंक्शंस जानेंगे, क्या क्या कौन सा स्विच क्या काम करता है, एंड इसके बाद इसमें आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप तीन डिग्री पारा यानी टेम्परेचर कैसे बढ़ा सकते हैं एंड घटा सकते हैं। ये चीज़ आज इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो इसको स्टार्ट कैसे करते हैं ये प्रोसेस भी आपको मैं समझा देता हूँ। तो सबसे पहले हमें करना क्या होता है, गाड़ी जैसे बंद पड़ी है, ठीक है, अभी देखिए इग्निशन ऑफ कर दिया है मैंने। अभी यहाँ पर आपको करना क्या है, प्रोसेस स्टार्ट करके बताऊंगा पूरा, ठीक है। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ, इग्निशन ऑन करके, जब आप इग्निशन ऑन कर देंगे तो ये जो ना ब्लोअर ऑटोमेटिक हाई पे चला जाता है, ठीक है। तो इसको नॉर्मल कर लेना है एंड इसके बाद मैं सारे मूड्स आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से ब्लोअर की हाइट वो स्पीड बढ़ जाती है, यहाँ से घट जाती है, यहाँ से एसी ऑफ हो जाता है, यहाँ से ऑटोमेटिक एसी ऑन हो जाता है एंड ये देखिए ब्लोअर पूरा हाई स्पीड तक चल जाता है, ठीक है। इसके बाद ब्लोअर की जो एयर है फ्रंट पे लेनी है तो आगे जो विंडशील्ड के पास है वहाँ पर मिलने लगेगी, ठीक है। एंड इसके बाद अगर ये यहाँ पर ये लेना है तो रियर इसमें डिफोगर होगा आई थिंक, तो इसमें देखिए डिफोगर है, वो लाइनें सी अगर आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे पीछे वाले शीशे पर, ठीक है, तो वो डिफोगर होता है। उसके लिए मैंने आपको बताया ही था किक्स में, ठीक है ना, जो वीडियो मैंने डाली थी एसी की, तो उसमें आपको दिखाया था डिफोगर की वो लाइनें वगैरह, तो वो इसके लिए है, ठीक है। अगर फोग जम जाता है तो डिफोग इसको ऑन कर दो, डिफोगर चल जाता है, फोग हट जाती है। इसके बाद ये आउटसाइड की एयर के लिए है, ठीक है फ्रेंड्स, एंड ये अंदर की एयर जो घूमते रहे उसके लिए है। अभी इसके बाद ये जो मूड है इस पर आपको स्विच करना है, तो यहाँ पे देखिए इसके अंदर अलग-अलग वो दिखेंगे आपको पैनल, ठीक है, मतलब एयर के जो वे है, यहाँ से आप मैनुअल एयर आप रिप्ले बदल सकते हैं लोकेशन की हवा कहाँ से लें, ठीक है। तो ये देखिए अभी पैर पे आ रही है, मूड के स्विच को दोबारा प्रेस करेंगे तो ये एयर पैर पे और आगे वाले जो मैंने आपको डैशबोर्ड के ऊपर आपको बताई थी, इस वाले फ्रंट के इस पे वेंट पे एयर आएगी। इसके बाद डायरेक्ट फेस पे आएगी, ठीक है, एंड इसके बाद फेस पे और पैर पे आएगी। इसके बाद डायरेक्ट नॉर्मल पैर पे आ जाएगी जो शुरू वाली थी। ये सारी चीज़ें तो आपके समझ में आ गई होंगी, ये सब है क्या, और आपको बेसिक है ये आपको पता भी होगा, ठीक है। पर अब उसको चलाना कैसे है, वो जो अपनी डिग्री है उसको कैसे बढ़ाना है, टेम्परेचर को कैसे डाउन करना है, तो ये आज मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये देखिए अभी क्या करना है आपको, मैंने ऑफ़ कर दिया, इग्निशन ऑन करना है आपको, ठीक है। जैसे ही इग्निशन ऑन हो जाएगा, होते ही इसमें लाइट आ जाएगी। आपको ऑफ का जो स्विच है इसको दबा के रखना है कुछ सेकंड के लिए, ठीक है। जैसे ही ऑफ का स्विच आप दबा लेंगे तो इसके अंदर थोड़ी देर बाद लाइट आएगी। तो ये देखिए ऑफ का स्विच दोबारा मैं आपको दिखा देता हूँ, अगर आपकी समझ में नहीं आया होगा तो आपको करना क्या है, यहाँ से ये ऑफ कर देना है, ये ऑफ हो गया, ठीक है।
पुश बटन से इग्निशन ऑन कर देना है। इग्निशन ऑन, अभी यहाँ पर ये ऑफ़ है तो ऑफ़ का स्विच आपको दबा के रखना है। मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको आराम से समझ में आ जाए, ठीक है। ये देखिए ये ऑन हो चुका है। अभी यहाँ पर ये सारे मूड्स दिखा रहा है, मैनुअल भी और ऑटो भी दोनों एसी दिखा रहा है, ठीक है। आपको करना क्या है, अभी आपको क्लिक करना है इस वाले स्विच पे, ये देख रहे हो ये वाला, इस पर क्लिक करना है तो अगला ये टू दिखाएगा। ये ना फ्लैप के अंदर जो अपने एसी एक्चुएटर लगे रहते हैं उनकी वो बताता रहता है कि दो नंबर पे ये वाला फ्लैप काम करेगा, तीन नंबर पे इसको आप छोड़ दीजिए, तीन नंबर पे भी ऐसे ही काम करेगा। इसके बाद फिफ्टी फोर्टी वन आएगा तो देखिए फ्रंट पे हवा आती है, मतलब आप इसमें इजीली आप चेक कर सकते हैं सारे एक्चुएटर कैसे काम कर रहे हैं। इसके बाद आप फिफ्टी वन आएगा, ये पहुंच गया उसी टेम्परेचर के पास जो अब हमें सेट करना है। अभी यहाँ पर देखिए फिफ्टी वन जैसे आ जाए आपको प्लस का स्विच होल्ड करके रखना है, ठीक है। और जैसे ही आप प्लस का स्विच होल्ड करके रखोगे तो ये ज़ीरो आपको दिखाई देगा। अभी यहाँ पर आपको करना क्या है, बहुत ही आसान चीज़ है। अगर आपको टेम्परेचर मतलब ठंडा करना है, ठीक है, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, यानी तीन डिग्री तक आप पारा बढ़ा सकते हैं। मान लो आपकी गाड़ी का एसी का ग्रिल टेम्परेचर जो है इक्कीस डिग्री सेल्सियस आ रहा है, तो जब ये आप इसको यहाँ से दबा के तीस तक कर देंगे तो आपकी गाड़ी का अट्ठारह डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आएगा, ठीक है। एंड जब इसको यहाँ जीरो जीरो कर देंगे, फिर इसके बाद आप अगर आपको बढ़ाना है, हीटर लेना है, तो ऐसे आप तीन डिग्री बढ़ा भी सकते हैं। इक्कीस की जगह चौबीस डिग्री सेल्सियस पारा मतलब टेम्परेचर आपको मिलेगा। तो ये इसके अंदर प्रोसेस है। एक बार आपको सही से दोबारा दिखा देता हूँ जो आपको डाउट ना हो, ठीक है। आप डायरेक्ट भी जा सकते हैं, यहाँ से इसको ऑफ भी कर सकते हैं। ऑफ ये हो गया, यहाँ से इसको ऑफ कर देते हैं दोबारा, इग्निशन ऑफ हो गया, ठीक है। इग्निशन ऑन कर लेना है, इग्निशन ऑन, ऑफ का स्विच दबा के रखना है कुछ सेकंड के लिए, ये ऑन हो गया पूरा। अब direct one two three four, ठीक है, एंड इसको प्लस को दबा के रखना है। सिक्सटी वन आएगा, होल्ड करके रखेंगे तो तीस ये दिखाई दे जाएगा, ठीक है। जो इसकी ऑटो नॉर्मल वो आएगा, बिल्कुल ऐसा आएगा, जीरो दिखाई देगा। आपको ठंडा करना है तो ये छः बार दबा दो, तीन डिग्री पारा बढ़ जाएगा तीस, एंड गर्म एयर लेनी है तो छः बार दबा दो, बढ़ जाएगा टेम्परेचर। तो यही था इस वीडियो में। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए धन्यवाद, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.